वेलकम बैक दोस्तों, तो pharma guide Hindi, pharma guide Hindi में आपका जो है फिर से स्वागत है। तो अगर आप चैनल पे नए हैं या फिर पुराने व्यूअर है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द मिल सके। और पास दिए गए बेल घंटी को ज़रूर प्रेस कीजिए। तो चलिए शुरू करते। तो पहले हमने देखा था मिक्सचर किसे कहा जाता है और मिक्सचर का एडवांटेज देखे थे और डिसएडवांटेज। आज के इस टॉपिक में हम बात करने जा रहे हैं क्लासिफिकेशन ऑफ मिक्सचर। मिक्सचर का कौन-कौन सा क्लासिफिकेशन यहाँ पर किया गया है। तो देखिए, क्लासिफिकेशन और टाइप ऑफ मिक्सचर, मिक्सचर के क्लासिफिकेशन कौन-कौन से और मिक्सचर के क्या टाइप्स भी गिरते। तो देखिए, क्लासिफिकेशन और टाइप दोनों ही एक ही टर्मिनोलॉजी है, लेकिन वो अलग-अलग, अ, लैंग्वेज में एक्सप्रेस की गई है। तो देखते हैं क्लासिफिकेशन। पहला क्लासिफिकेशन बेसिस है simple mixture containing the soluble substances only. देखिए, मिक्सचर कई प्रकार के रहते, उसमें आता है पहला प्रकार सिंपल मिक्सचर। सिंपल मिक्सचर मतलब containing the soluble substances only. देखिए, सिंपल मिक्सचर उसे कहा जाता है जिस मिक्सचर में सोल्यूबल सब्सटेंसेस ही वहां पर इस्तेमाल की जाती है। जैसे अगर एक, अ, हमने पानी, पानी लिया एक ग्लास में और उसमें शक्कर डाल दिया और, अ, नमक डाल दिया, तो वो क्या हो गया, वो पानी में सोल्यूबल हो जाएंगे, उसे कहा जाता है सिंपल मिक्सचर। तो यह था एग्जाम्पल ऑफ सिंपल मिक्सचर। तो आपको समझ में आ चुका होगा। उसके बाद mixture containing diffusible solid, mixture containing diffusible solids. तो देखिए, ऐसे मिक्सचर जिसमें डिफ्यूजिबल मतलब पहले सोल्यूबल थे अब डिफ्यूजिबल, जो सोल्यूबल नहीं होते, डिफ्यूज मतलब सोल्यूबल नहीं होते लेकिन जो है वो पानी में या फिर एनी अदर मिक्सचर में डालने के बाद वो डिफ्यूज हो जाते, मतलब वो अलग-अलग, अ, पार्टिकल्स में स्प्रेड हो जाते हैं। जैसे, अ, इनो लिया तो इनो भी स्प्रेड होता है, या फिर एनी अदर, अ, जो दवाई रहती है वो अगर पानी में डाल दी तो आपको कैसे बूंदे बूंद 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 वहाँ पर फॉर्म होते दिखते हैं, उसे डिफ्यूजिबल सॉलिड्स कहा जाता है। How mixture containing the indivisible solids. तो देखिए, तीसरा क्लासिफिकेशन है मिक्सचर इनडिफ्यूजिबल सॉलिड्स में क्लासिफाई किया गया है। क्यों इनडिफ्यूजिबल? क्योंकि डिफ्यूजिबल जो रहते वो पानी में सिंपल बेसिस पे देख लेते कि पानी में डालने के बाद कैसे होते हैं, वो ब्लश हो जाते हैं, और इंडिविजुअल वो मिक्स नहीं हो पाते। उसके बाद mixture containing the precipitate forming liquid. देखिए, mixture containing precipitate forming liquid, ऐसे मिक्सचर जो कि अगर पानी में, पानी यहाँ पर जो है हमने स्टैंडर्ड सॉल्यूशन सॉरी स्टैंडर्ड जो है व्हीकल लिया, उसमें अगर कोई भी सब्सटेंस आप डाल देते हो तो वो सब्सटेंस थोड़ी क्वांटिटी में जो है सोल्यूबल रहेगा। उसके बाद जो है उसकी जो लेयर है वो at the bottom of the water glass वहाँ पर फॉर्म हो जाएँगी, तो उसे कहा जाता है mixture containing precipitate forming liquid. उसके बाद mixture containing slightly soluble liquid and solids. देखिए ऐसा मिक्सचर जिसमें कि कुछ लिक्विड जो है वो सोल्यूबल रहेंगे और कुछ सॉलिड जो है वो सोल्यूबल रहेंगे। और छठे टाइप्स का मिक्सचर है मिसलेनियस मिक्सचर। तो यह थे छह type of classification of mixture. उसके बाद how will you prepare a simple mixture containing the soluble substances. देखिए एक क्वेश्चन है जो बताता है कि आप कैसे एक सिंपल मिक्सचर बना सकते हो जिसमें सोल्यूबल सब्सटेंसेस जो है वो मिक्स किए हो। तो देखिए हमने इसका सिंपल मिक्सचर का एग्जाम्पल क्या लिया था, वाटर लेने के बाद उसमें शक्कर और नमक डाल देने का, वो बन गया सिंपल मिक्सचर। तो अब देखते हैं कैसे बनाते हैं solution. Example of soluble substances. देखिए यह जो है यहाँ पर चार जो है सोल्यूबल सब्सटेंसेस की लिस्ट दी गई। पहला अमोनियम बाइकार्बोनेट, कैल्शियम क्लोराइड। देखिए अमोनियम बाइकार्बोनेट और कैल्शियम क्लोराइड जो है वो सोल्यूबल सब्सटेंसेस है। उसके बाद potassium bromide, chloral hydrate soluble substances है। उसके बाद ammonium chloride and citric acid soluble substance और tannic acid, quinine, bisulphide, zinc sulphate ion, ammonium citrate, यह सभी जो है वो सोल्यूबल सब्सटेंसेस है। अब इसको क्या करना पड़ेगा, हमें मिक्स करना पड़ेगा। तो उसके लिए एक प्रॉपर मेथड चाहिए। तो मेथड देख लेते हैं, method of preparation of simple mixture. तो सिंपल मिक्सचर कैसे प्रोड्यूस करेंगे उसका जो है यहाँ पर मेथड दी गई है। तो स्टेज फर्स्ट है, इसका मतलब पहली प्रोसेस है to dissolve dissolve the solids in about three by fourth quantity of vehicle. देखिए three by four quantity of vehicle मतलब यहाँ पर जो है हंड्रेड हमें हंड्रेड जो है एम एल का सॉल्यूशन बना, मिक्सचर बनाना है, तो उसमें हमें सेवेंटी फाइव एम एल जो है वो व्हीकल लेना पड़ेगा। व्हीकल स्टैंडर्ड व्हीकल हमने लिया वाटर, वाटर लिया। उसके बाद 25 एम एल या फिर 25 ग्राम जो है हमें कौन सा भी सोल्यूबल सब्सटेंस लेना है, तो उसमें हमने डाल दिया साइट्रिक एसिड। तो साइट्रिक एसिड कितना लेंगे हम, हंड्रेड एम एल हमें बनाना है, सेवेंटी फाइव एम एल हमने क्या लिया वाटर, तो उसमें ट्वेंटी फाइव हमें एम एल क्या डालना है हमें साइट्रिक एसिड। वो क्या, उसके बाद remove any foreign particle by filtration, वो तो बन गया। उसमें देखिए एक बीकर लेने का, बीकर में सेवेंटी फाइव एम एल जो है हंड्रेड एम एल हमें बनाना है, यह ध्यान में रखना है।
उसमें 75 फाइव एम एल वाटर लेना है, उसके बाद 25 फाइव एम एल साइट्रिक एसिड ले लेना है। उस, उसके बाद वो आप उसे क्या करना है, फिल्टर करना है। क्या करना है, फिल्टर। क्यों फिल्टर करना है? क्योंकि वहाँ पर जो भी फॉरेन पार्टिकल रहेंगे, फॉरेन पार्टिकल रहेंगे वो फिल्टर आउट हो जाएंगे। उसके बाद तीसरी स्टेप है ऐड एनी लिक्विड इंग्रेडिएंट। उसमें कौन सा भी लिक्विड इंग्रेडिएंट डाल दीजिए। क्यों? क्योंकि जो भी फिल्ट्रेशन के थ्रू वहाँ पर जो है क्वांटिटी रिड्यूस हो चुकी है उसे बैक करने के लिए। And rinse the vessel use with the little aqueous vehicle and add into the main bulk. देखिए ये लिक्विड व्हीकल क्यों डालना है? क्योंकि जो भी लेवल वहाँ पर कम हो चुकी है उसे मेन बल्क के समीप लाना है, मतलब 100 एम एल हमें बनाना है। उसके बाद स्टेज फोर है add more of the vehicle to produce the sufficient volume. अगर वो भी नहीं रहता तो सफिशिएंट वॉल्यूम बनाने के लिए व्हीकल ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिए, जैसे वाटर। स्टेज फाइव है transfer the mixture to the bottle. Bottle में उसे ट्रांसफ़र कीजिए एंड कॉर्क इट, उसे जो है ढक्कन लगा दीजिए एंड लेबल अकॉर्डिंगली। जैसा लेबल चाहिए, जो भी अपने मिक्सचर बनाने बनाया है उसका पहले नाम बिग हेडिंग में ये, ये लेबल हमने बनाया है, उसके बाद इंग्रेडिएंट जो है वो, उसके बाद स्टोरेज कंडीशन कैसे रहेंगे, उसके बाद किसने बनाया, उसके बाद लेबल नंबर जो रहेगा वो यहाँ पर डालना है। तो इस तरीके से आप जो है एक सिंपल मिक्सचर जो है बना सकते हैं फ्रॉम सोल्यूबल सब्सटेंसेस। अब देखते हैं what are diffusible solids, give example and give the method of preparation of mixture containing diffusible solids. तो देखिए डिफ्यूजिबल सॉलिड किसे कहा जाता है और उसका एक एग्जाम्पल, उसके एग्जाम्पल बताइए, और जो है डिफ्यूजिबल सॉलिड्स का मिक्सचर कैसे बनता है उसकी स्टेप बाय स्टेप मेथड जो है बतानी है। तो डिफ्यूजिबल सॉलिड्स क्या है? The solid which are not dissolve in water. देखिए the solids which are not dissolve in water but are mix with it. देखिए डिफ्यूजिबल सॉलिड क्या है? जो वाटर में डिजोल्व नहीं होते। हमने पहले ही बताया कि वाटर में डालने के बाद वो क्या होगी, थोड़ी बहुत क्वांटिटी में स्प्रेड हो जाएगी, बट मिक्स विथ इट, लेकिन मिक्स हो गए, so that upon shaking the powder is evenly diffuse throughout the liquid for a sufficient time to ensure the uniform distribution of each dose. देखिए ये जो है वो मिक्स करने के बाद, मतलब जो है अगर आपने एक दवाई है जैसे कि डिस्प्रिन, डिस्प्रिन आपको पता होगा कि पानी में डालने के बाद वो आ, कैसे होती है, वैसे ही ये यहाँ पर डिफ्यूजिबल सॉलिड्स का होता है। वो सॉलिड जो वाटर में डालने के बाद डिजोल्व नहीं होते, लेकिन अगर वो मिक्स किए जाए तो मिक्स हो जाते, इसीलिए क्या किया जाता है, उसे शेक किया जाता है उस पाउडर को या फिर उस दवाई को, एंड इवनली डिफ्यूज, और उसके बाद क्या होता है वो लिक्विड में थ्रू आउट क्या होता है, डिफ्यूज हो जाता है। उससे क्या होता है, लेकिन टाइम लगता है, लेकिन वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन होने के लिए जो है उसे टाइम देना पड़ता है, शेकिंग करना पड़ता है। तो ये होता है डिफ्यूजिबल सॉलिड्स। उसके बाद एग्जाम्पल देख लेते हैं, bismuth carbonate, kaolin, magnesium carbonate, bismuth subnitrate, borax and boric acid. यह थे डिफ्यूजिबल सॉलिड के एग्जाम्पल। एक बार एग्जाम्पल देख लेते हैं, bismuth carbonate, kaolin, magnesium carbonate, bismuth subnitrate, borax and boric acid. उसके बाद मेथड देख लेते हैं। स्टेज फर्स्ट में finally powder the substances using mortar. देखिए मॉर्टल पेस्टल लेके आपको क्या करना है, उस पाउडर को जो है मॉर्टल पेस्टल में यूज़ करने के बाद उसे अच्छे से कूट लेना है, उसे जो है वो उसकी पाउडर फॉर्म में बना लेना है। उसके बाद add any soluble substances and mix, जो भी सोल्यूबल सब्सटेंसेस है वो डाल देना है। उसके बाद measure about three by fourth volume of an vehicle and pour in the mortar. जो भी हमारा मॉर्टल है उसमें थ्री बाय फोर्थ वॉल्यूम का जो है व्हीकल डाल देना है। उसके बाद triturate to form the smooth cream, उसे जो है अच्छे से घोल लेना है ताकि ये एक स्मूथ क्रीम वहाँ पर फॉर्म हो सके। उसके बाद क्या करना है, then add a remainder of vehicle, अगर बचा हुआ जो भी व्हीकल है वो वहाँ पर डाल देना है। उसके बाद स्टेज सेकंड है, examine the content of mortar critically and if the foreign particle are present remove by using the glass rod और मुस्लिन क्लॉथ। तो देखिए जो भी हमने बनाया है स्मूथ क्रीम, उसमें वाटर डालने के बाद अगर उसमें फॉरेन पार्टिकल रहता है तो उस फॉरेन पार्टिकल को ग्लास रॉड से या फिर मुस्लिम क्लॉथ से जो है वो बाहर निकाल लेना है या फिर एक्सट्रैक्ट करना है। उसके बाद स्टेज थ्री है, add any liquid as a ingredient. Ingredient flavouring agent या फिर इंग्रेडिएंट करके उसमें अगर आपको चाहिए तो लिक्विड ऐड कर सकते हैं। उसके बाद add more the vehicle to produce the sufficient volume. Sufficient volume produce करने के लिए उसमें व्हीकल जो है डालना जरूरी है। उसके बाद transfer the mixture to bottle, cork it and label accordingly. उसके बाद जो भी मिक्सचर हम बनाएंगे उसे बॉटल में जो है डाल देना है, उसे पैक कर लेना है और लेबल अच्छे से कर लेना है। तो यह था कुछ, पहले हमने देखा सिंपल क्लासिफिकेशन देखा मिक्सचर का, और सिक्स टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन थे। उसके बाद सिंपल मिक्सचर कैसे प्रोड्यूस करते हैं विथ सोल्यूबल सब्सटेंसेस वो देखा, और उसके बाद डिफ्यूजिबल मिक्सचर कैसे प्रोड्यूस करते हैं विथ सोल्यूबल सब्सटेंसेस। तो thank you for watching the video till end. If you are new in the channel, please subscribe the channel, like the video and share with your friend. Thank you.